नमस्कार, मैं ASHOK PRIYADARSHI. nawada loksabha का चुनाव संपन्न हो गया है। हर कोई जीत हार के दावे कर रहे हैं। अधिकतर लोग पक्ष और विपक्ष में तर्क दे रहे हैं। आज की रिपोर्ट में हम विश्लेषण करने की कोशिश करेंगे कि किस पक्ष के दावे में कितना दम है। आज की रिपोर्ट में हम समझने की कोशिश करेंगे कि बीजेपी के vivek thakur जीत का सहरा पहनेंगे या फिर हार का हैट्रिक लगाएंगे। हम बताने की कोशिश करेंगे कि राजद के श्रवण कुशवाहा इस बार संसद की देहरी जाएंगे या फिर हार का सिक्सर लगाएंगे। हम बताने वाले हैं कि बागी विनोद यादव और निर्दलीय गुंजन सिंह कितना बड़ा फैक्टर रहे हैं। वैसे तो मतदाताओं के मन की बात को समझना आसान नहीं है, लेकिन हम रुझानों और पुराने रिकॉर्ड के आधार पर 2024 के परिणाम को समझने की कोशिश करेंगे। संभव है इस विश्लेषण में किसी की सहमति भी हो सकती है और किसी की असहमति। अच्छी बात यह है कि चुनाव हो गया है, इसलिए इस विश्लेषण से किसी को फायदा और नुकसान नहीं है, लेकिन हर कोई नतीजा जानना चाहते हैं। 2024 के Loksabha चुनाव में दो दल आमने सामने हैं, इसलिए बारी-बारी से राजनीतिक दलों की दावे की बात कर लेते हैं। पहले हम राजद की दावे की बात कर लेते हैं। ऐसा इसलिए कि पिछले चुनावों की तुलना में राजद की स्थिति अधिक मजबूत मानी जा रही है। बीजेपी का आधार वोट कुशवाहा और कुर्मी जाति का अधिकांश वोटर राजद प्रत्याशी की ओर शिफ्ट करने की बात कही जा रही है। इस दफा कुशवाहा समाज के वोटर मुख्यमंत्री nitish kumar, सम्राट चौधरी और उपेंद्र कुशवाहा के चेहरा पर नहीं, बल्कि स्थानीय जातीय उम्मीदवार श्रवण कुशवाहा को तवज्जो दिया है। देखें तो एनडीए के कुर्मी कुशवाहा वोट में सिंगमारी से राजद का पक्ष मजबूत हुआ है। राजद का परंपरागत वोट यादव और मुस्लिम के अलावा कुशवाहा का वोट राजद प्रत्याशी श्रवण कुशवाहा को मिला है। यही नहीं, ताड़ी पर प्रतिबंध से नाराज चौधरी जाति <clears throat> यही नहीं ताड़ी पर प्रतिबंध से नाराज चौधरी यानी पासी जाति की दिलचस्पी राजद की ओर बढ़ता दिखा है। इसके अलावा वीआईपी के सुप्रीमो मुकेश सहनी के समर्थन से राजद का पक्ष मजबूत हुआ है। इसके अलावा कम मतदान राजद के लिए उम्मीद जगाने वाली है। ऐसा इसलिए कि राजद के वोटर एग्रेसिव रहे हैं। साथ ही लोकल और बाहरी उम्मीदवारों के सवालों के बीच श्रवण की स्थानीयता को राजद अपनी बढ़त के रूप में देख रही है। ऐसे में उम्मीद की जाने लगी है कि राजद nawada संसदीय क्षेत्र के इतिहास में हैट्रिक लगाने वाली, राजद इस बार हार से उबरने वाली है, क्योंकि राजद उन्नीस सौ अंठानवे और 2004 के बाद कभी नहीं जीती, जबकि राजद तीन दफा दूसरे स्थान पर रही। लेकिन 2024 में राजद में कुशवाहा समीकरण के आने और कम मतदान प्रतिशत को राजद अपनी सफलता से जोड़कर देख रही है। बीजेपी के भीतरी अंतर्कलह, खंड खंड में बटे पार्टी कार्यकर्ताओं की उदासीनता भी राजद की उम्मीद को जगाने वाली है। बीजेपी के कार्यकर्ता वोटरों तक यह बात पहुंचाने में विफल रहे कि उनके प्रत्याशी vivek thakur का क्रमांक क्या है। कई बूथों पर बीजेपी एजेंटों एजेंटों की गैर मौजूदगी जैसी उदासीनता श्रवण के लिए उम्मीद जगाने वाली माना जा रहा है। ऐसा माना जा रहा है कि पांच दफा विधानसभा और विधान परिषद के चुनाव में हार का सामना कर चुके श्रवण कुशवाहा इस बार जीतने वाले हैं। दूसरी तरफ बीजेपी की दावे की बात करें तो नवादा सीट बीजेपी का परंपरागत रहा है। बीजेपी चार दफा जीत दर्ज की है, जबकि तीन दफा दूसरे स्थान पर रही है। जनसंघ के समय से बीजेपी की उपस्थिति रही है। 2009 में परिसीमन के बाद से लगातार बीजेपी और उनके सहयोगी एलजेपी जीती है। राजद दूसरे स्थान पर रही है। जीत का अंतर भी करीब चौंतीस हजार से एक लाख अड़तालीस हजार के बीच रहे हैं। बीजेपी के दावे का आधार अग्रजातियों के अलावा वैश्य, अति पिछड़ा और महादलित वोट रहे हैं। नवादा भूमिहार बाहुल्य क्षेत्र रहा है। देखें तो 2009 की तुलना में 2024 के चुनाव में उम्मीदवारों की संख्या करीब एक तिहाई है। कुल आठ उम्मीदवार हैं, इनमें से चार उम्मीदवारों की चर्चा बहुत कम रही है। बाकी के चार उम्मीदवारों में बीजेपी के vivek thakur, राजद के श्रवण कुशवाहा के अलावा राजद के बागी निर्दलीय उम्मीदवार विनोद यादव और भोजपुरी एक्टर गुंजन सिंह हैं। मुख्य मुकाबला बीजेपी और राजद के बीच है। जाहिर तौर पर मतों का ध्रुवीकरण भी दो भागों में सर्वाधिक हुआ है। ऐसा इसलिए कि आखिरी वक्त में एक्टर गुंजन सिंह को उनकी जाति के लोगों ने ही नकार दिया। गुंजन सिंह को बीस हजार से भी कम मत का आकलन किया जा रहा है। ऐसा इसलिए कि 2009 में बाहुबली अखिलेश सिंह निर्दलीय चुनाव लड़ा था, तब उन्हें अट्ठाईस हजार मत मिला था। दूसरी तरफ विनोद यादव की स्थिति भी उम्मीद जगाने वाली नहीं रही है, लेकिन विनोद यादव की स्थिति गुंजन सिंह से काफी मजबूत रही है। ऐसा इसलिए कि 2009 में जब एलजेपी राजद गठबंधन से बीना देवी को उतारा गया था, तब विनोद यादव के बड़े भाई rajballabh yadav चुनाव लड़े थे, तब उन्हें अठहत्तर हजार मत मिला था, जबकि मुस्लिम उम्मीदवार के तौर पर बीएसपी से मसीउद्दीन को छियालीस हजार मत मिला था। मौजूदा समय में विनोद यादव के समर्थन में विधायक भाभी विभा देवी, विधान पार्षद भतीजा अशोक यादव के अलावा रजौली के राजद विधायक प्रकाश वीर, जिला परिषद अध्यक्ष पुष्पा राजवंशी और उपाध्यक्ष निशा चौधरी खुले तौर पर समर्थन में थे। यह बात सत्य है कि यादव और मुस्लिम का सर्वाधिक वोट राजद प्रत्याशी श्रवण कुशवाहा के पक्ष में गया है, लेकिन इस बात को भी नहीं नकारा जा सकता कि विनोद यादव अपनी स्वजातीय वोट को लेने में विफल रहे हैं। दरअसल विनोद यादव को अपनी जीत से ज्यादा राजद प्रत्याशी की हार में खुशी है। ऐसा इसलिए कि सियासी तौर पर विनोद के लिए श्रवण दुश्मन नंबर एक है। श्रवण के कारण वे न सिर्फ बेटिकट हुए हैं, संगठन से भी अलग थलग पड़े हैं।
यही नहीं, श्रवण उनके भाभी विभा देवी और भतीजा अशोक यादव का भी सियासी प्रतिद्वंदी रहे हैं। ऐसे में श्रवण को सियासी मात देने के लिए विनोद यादव ने हर मुमकिन कोशिश किया और टारगेट वोटर पर काम किया है। कुल मिलाकर 2024 के परिणाम की बात करें तो बीजेपी के नेताओं और कार्यकर्ताओं की उदासीनता, पार्टी के भीतर की अंदरूनी कलह के बीच कम मतदान के प्रतिशत को देखें तो बीजेपी की सीधी हार दिखती है। वैसे तो प्रधानमंत्री narendra modi समेत कई स्टार प्रचारक आए, लेकिन जमीनी स्तर पर बीजेपी की तैयारी लोगों को उत्साहित करने में नाकामयाब रही। लेकिन ऐसी प्रतिकूल परिस्थिति में तीन बातें हैं जो बीजेपी प्रत्याशी को राजद से आगे करता है, जो जीत की उम्मीद जगाती है। पहले तो प्रधानमंत्री narendra modi के जरिए गरीब कल्याण अन्न योजना, किसान सम्मान योजना, आयुष्मान योजना, राम मंदिर का निर्माण, धारा 370 जैसे किए गए काम लोगों के जेहन में है। दूसरा कि जीत हार का आकलन 4-5 जातियों के आधार पर की जाती रही है, जिसकी आबादी 50-55% के आसपास है, जबकि 45 से 50% जातियां ऐसी है जिसकी गणना नहीं की जा रही, जबकि जीत हार में वे जातियां बड़ा फैक्टर साबित होते रहे हैं। देखें तो लालू प्रसाद यादव और nitish kumar की सरकारें उन जातियों के बूते बनती और बिगड़ती रही है, जिसे लोग सियासी जिन भी कहते रहे हैं। राष्ट्रीय स्तर पर वह जिन फिलहाल narendra modi के साथ है। वोट प्रतिशत के आधार पर पिछले चुनावों का आकलन करें तो 2009 में बीजेपी के डॉक्टर भोला सिंह को बाईस दशमलव छियालीस प्रतिशत, जबकि दूसरे स्थान पर रही एलजेपी की बीना देवी को सोलह दशमलव पैंतालीस प्रतिशत मत मिला था। 2014 में गिरिराज सिंह को चौवालीस दशमलव बारह प्रतिशत, जबकि दूसरे स्थान पर रहे सांसद राजद के राजवल्लभ प्रसाद को अट्ठाईस दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत मत मिला था। 2019 में एलजेपी के चंदन सिंह को बावन दशमलव उनसठ प्रतिशत, जबकि दूसरे स्थान पर राजद की विभा देवी को छत्तीस दशमलव अड़तीस प्रतिशत मत मिला था। जीत हार के प्रतिशत का आकलन करें तो बड़ा अंतर रहा है। वैसे में एक दो जातियों के इधर उधर जाने से परिणाम में नहीं, मार्जिन में अंतर पड़ सकता है। तीसरा और अहम की विनोद यादव ने राजद के परंपरागत यादव वोट में जितना भी सेंधमारी किया है, वह वोट भी बीजेपी को राजद से बढ़त दिलाता है। हालांकि गुंजन सिंह ने भी vivek thakur के जातीय वोट में सेंधमारी किया है, लेकिन यह संख्या विनोद यादव की तुलना में बहुत कम है। ऐसा इसलिए कि गुंजन सिंह के पास न ही कोई संगठनात्मक ढांचा है और न ही कोई सियासी अनुभव। वैसे में दो दफा ब्रह्मपुर विधानसभा से हार चुके vivek thakur के लिए nawada संसदीय क्षेत्र का चुनाव उम्मीद जगाने वाली है। आखिरी में मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि पुराने रिकॉर्ड और रुझान के आधार पर आकलन करने की कोशिश किया हूँ, लेकिन यह कोई परिणाम नहीं है। असल परिणाम तो जनता कर बैठी है, जो ईवीएम में कैद है, जिसका फैसला 4 जून को आना है। धन्यवाद।